पहले डाइब कि लाक्ट के बारे में एक्सेन किया था याद में किसी को सब्सक्राइब कैसा होता है वह मैंने आपको डीटेलिंग में नहीं किया था मैंने सिर्फ आइडिया दिया था आपको किस इसाफ से हो सकता है ठीक है अब उसके रिलेटेड आगे कि इन्फॉर्मेशन थू कुष्टेटर कि अच्छाइब कि इन्फॉर्मेशन थू कुष्टेटर एंड शीडियू मतलब यह वन काइंड आपको बोला हुआ था कि इसने आपको डिटेल्स दी गई होगी मैंने यूमन का एक्षामपल दिया था आपको आपको जानना है कि वहां पर सेल्स कितना हो रहा है कितने एंप्लाइस काम कर रहें इस्टॉक का बाता है कितना इल्ट्रिस एब आता है कितना एवरेश सेलरी जाता है यह सब करते हैं कि मेलिंग मैंतलब आप उसको मेल करके एक क्वेश्चनर रेडी कर दो मैंने आपको स्पीक एश्या के बारे में बोला हुआ था लेक्टर या लास्ट लेक्टर उससे पहले के सब्सक्राइब करने और सब्सक्राइब करना था उसके 10 डॉलर मिलते हैं वह मैंने पहले एक्जंपल दिया हुआ है उसकी बात करें कितने लोग के पास मेल होगा उसमें कई बार कुश्चनर राता होगा कि प्लीज फिल इस फॉर्म या प्लीज गीवासा फीडबैक या प् तो यह मेलिंग मैंसर अब इसके प्लीज कब होगी मैरिट्स और दी मैरिट्स पहले मेलिंग मैंसर कैसे होता है किसी को डाउट है कि किसी को कंप्यूशन तो हैं रेस करना प्लीज डारेक्टली कि क्लियर ओके चलो अब आगे करते हैं नाओ मेलिंग मैथड में सुटेबिलिटी कब है वैन एरिया इस वाइड आपको पांच करोड डेटा पांच करोड का डेटा है आपके पास मेल है और आपको उनसे कि इंफोमेशन निकलवानी है तो कौन सा बैटर रहेगा आपके लिए आपको डारेक्ट जाओगे लोकल या लोकल सोटिस या क्यांस था लाव एक तरना है इन्डारेक्ट और या मेलिंग तो यह मेलिंग मेथड बहुत बढ़ा एजी हो जाएगा आपको सीफ उनको मेल करन है कि आप यह करके तो यह मैं क्या बोल रहा हूं कि कौन सा कब स्यूटेबल है यह करेक्ट मैं थड़ है अगर पांच करोड का डेटा मेरे पास है उनके मेल आइडी है तो मैं घर पर जाके उनको मैं उनको मेल से इंफोर्मेशन बेट दूँगा यह यह नहीं वह टॉपिक खतम होते होते हैं आपको पता चल जाए नेक्स इफ दे इन्फॉर्मांट्स आर एडुकेटेव कई अभी किसका होता है जो पड़े लिखे लोग होते ःभी सबका मेल आइडी नहीं होता का आप पर्टल को करने लिए मेल होता है फ्यक्तिक आप दूपन कर देते सबक्सेद्ध करेंग सब लोग cevemp अमिशला का मिटार्ट कई पर कितने लोग भी लिए कि किसे लोग नेल नहीं के लिए और अफ विदन विदन आपने पहले पहले गेम के लिए ओपन ऑपन ही तो ओके आप अभी दो यूज नहीं करेप करेक्ट नहीं कभी-कभी हो जाता यानि कोई और सेंट करें कोई एमेल पोटु या वीडियो अबिस तो अभी कभी-कभी हो जात हाँ यानि तीन या चाल लोगों ने बुला कि वह रेकुलर्ली मेल चेक होता है यस बहुत ही फेक मेल भी आते हैं और कुछ ना कुछ करते हैं उसका पांच करोड़ का ठीक है अब वो लोग पढ़े लिखे लोग है वह अनपढ़ नहीं और पढ़े लिखे लोग भी जो रेगुलर्ली चेक करते हो तब यह स्यूटेबल है जैसे वेदान ने बोला अगर मैंने उसको कोई मेल भेजा हुआ है अभी मैं उसको पैत मेरिट में एकनोमिकल फाइदा क्या हो रहा है एकनोमिकल खर्चा कितना कितना सबसे कम एक्सपेंस है यह आपको क्वेश्चेनर बनवाना है और सेफ मेल करना है और उसके लिए क्या चाहिए हमें लैप्टॉप कॉम्पूटर और वाइफाई या इंटरेट यह खर्चा कम है लैप्टॉप नया पर्चेस करने के जड़ूरत नहीं है आप मूबल से भी मेल कर सुझे हो वह उनके पास कैसे आएगा मतलब तेरा मेल आइडी मेरे पास कैसे आएगा हाँ तू कहीं पर जाता है तो मेल आइड लिखता है कि नहीं होती फॉर्म करता है कहीं पर जाता है तो खाना घालना घाल अघ्जाड कि अग्जाट ने वह ना उनके पास कि अच्छा अब देख एक सिंपल लॉजिक है यह ना हमारे दिमाग के बाहर की चीप है मैं आपको यह जो बात बोलने जा रहा हूं वह बहुत दिमाग सुन पड़ जाएगा एफिल टावर पता है न सबको वह जितना लंबा है न एक सीडी देखी हुए सबने सबने सीडी देखी हुई होगी ठीक है पहले यूज करते थे अभी तो पैंड्राइव पर आगा है सीडी इतनी पतली होती है ऐसे टोटल खड़ा करो ना एक एक सीडी रख रख के इतना एफिल टावर बनता है न उतना डेटा जनरेट होता है पूरे दिन में पूरे वर्ड मे सब्सक्राइब तो यह देटा लीग होता है अब जो कुएसंट है तो यह देटा लीक होता है अब जो सब्सक्राइब करते हैं कि सब्सक्राइब करते हैं या फोन नंबर कहीं पर भी दे देते हो तो आपका डेटा थे को मुझे बजाज फाइनस वालों का रेगुलर्ल कॉल आता है अब उनके पास तो मैं तो पर लेता है उसे वह तो ठीक है कि उनके पास मेरा नंबर कहा से आ रहा है तो यह जो डेटा आप लिखवाते हो ना कहीं पर भी आपका फोन नंबर या मेल आड़े तो वहां से हो जाए और वह क्यों हो गया क्यों कि मेरे पास खर्चा ही नहीं है मुझे क्वेश्चेनर तो मैं कहीं भी बना सकता हूं वर्ड में जाके क्वेश्चेनर बना दिया मैं उसका पीडिएफ कर दिया और अब अब आपके लिए लेप्टाप और मोबाइल से भी मैं इंटरेट यह तो खर्चा बहुत पर मैं डेटा एक साथ पांच लोगों को भी बेज सकता हूं तो मेरा वेज़े बैए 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 एक दिन में नहीं बेज सकता एक दिन में कुछ लिमिट होती है तो उतनी लिम अब जैसे आपने बोला कि एंटर करते हैं वह डेटा खरीड लेते हैं कंपनी वाले और वैसे तो सर वह डेटा लीक होता है वह इलिगल नहीं हुआ वह ना तेरा डेटा तेरा फोन नंबर कहां पर गुमता है तुझे पता है तो तीन महीने तेरा मोबेल बंद रखेगा ना फोन नंबर तीन महीने के बाद वह नंबर डिस डिसकनेक्ट हो जाएगा अब वह किसी और को प्राइब करेंगे आपका कहीं पर लिखा हुआ है वह तो लीक हो सकता है ना वो तो शेयर कर सकते है किसे बोला गूगल पर तो अगर तो आप लोग गेम्स खेलते हो या फेसबूक इंस्साग्राम पर आई एगरी करते हो ठीक है चलो कौन पढ़े इतना जैसे आई एगरी किया है ना मतलब आपका डेटा शेयर हो सकता है उसमें लिखा होता है बढ़ हम पढ़ते नहीं अगर वह आई एगरी नहीं करोगे ना तो आगे भी नहीं बढ़ो यानि हम क्या है एक खाई एक कुआ है अब कुदना तो है ही क्लियर है प्लियर हम गाट इस यह से बोलो में डेटा है डेटा है डेटा ओरीजनल होगा ना डूप्लिकेट तो कैसे बोल सकते हैं तू खुच जाके इंफोर्मेशन दे रहा है यह पांच करोड लोग होगी है यह नहीं में तु किसी से ले रहे हैं ठीक है अब अले अभी हो सकता है घर देखने जाता था ना कहीं पर तो मैं गलत वी तो अब तरी नबर नहीं लिखाता है को गोटेट राज कि राज तो तो तुरा रिक्वेश्ट आई थी ने मुझे अभी नहीं वह दूसरे में चाल ओग गया था सब्सक्राइब ठीक है ठीक है ओके चला इकनोमिकल का पता चल गया सबको नाव सेकेंड डीस ओरिद अ अ अब डेटा जो मिल रहा है हमें हमें जो कुशेटर में रहा है वह और इतल बोला जाएगा खेरी इसको आपने मेल किया हुआ है वह आपको अंसर दे लेकिन जहां से मेल आएडि आ रहे हैं न वह उरिजनल नहीं बोल सकते हैं हमारा पॉइंट मैं मुझे कहा था यह उसके पॉइंट अपूइंट वाला जो कोश्चेनर का जो आंसर आ रहा है वह ओर इस एकुश्चन एनी कोश्चन एनी डाउट इन इस टूपॉइंट एकोनोम देख तुझे तू एक कंपनी का ओनर है तुझे इंफोमेशन चाहिए अब तूने मेल से मेल आएडि मांगे बाकी सबके हमारे जो गुरूप के ना दस नौ लोग उचके इंफोमेशन तूने मुझे मांगी ठीक है तो वह वह डेटा तो ओरिजनल नहीं बोल सकते करेक्ट पूर किसे चलो नेक्स वाइड कवरेज वो तो पता ही चल गया है कि बड़ी डेटा जितना बड़ा हो अगर कवर करना आपको इंफोमेशन पांच करोड लोग इसे चाहिए और मेल आइडिया हो तो वाइड कवरेज में हेल्फुल रहेगा यह बैनिफिट डिमेरिट्स आर दिमेरिट्स बहुत जाता है वरावर क्यों इसमें है पॉस्स लेक पॉफ इंट्रेस्ट अब आपने वाले का इंट्रेस्ट जैसे वेडान ने बोला कि सर मैं तो मेरे फ्रेंड ने कोई मेल किया हो तो ही मैं देखता हूं तो लैक आफ इंट्रेस्ट है ऐसे वह अकेला नहीं बहुत सारे लोग है जो मेरे पास पांच करोड का डेटा होगा ना वह पांच करोड में से घिनके एक लाख है दो लाख मुझे डेटा देने वाले बाकि सब तो क्या होगा कौन बहुत नहीं है ना चलो डिलिट कि मुझे डेटा चाहिए कि आप लोग 12 के बाद क्या करने वाले हो मैंने आपको मेल में भेजा आधे लोग के पास तो मेल आइडी नहीं है तो देखने वाले नहीं है और देखेंगे तो कौन भरे फॉन पर बात कर लो या फिजिकली या ऐसा ओन्लाइन बोला दो या फिज सब्सक्राइब क्लिया लैक आफ इंट्रेस्स का पता चल गया सबको यह सब करें चलो आगे लैक आफ फ्लेक्सिबिलिटी ह dawको और जो मैं अगश्य अब मैंने चलो मैंने मेल उपन किया और मैंने सोच लै इसको मैं आंसर देता हो जो पूछा हुआ है वो ही मुझे आंसर देना पड़ेगा अब को को क्रके अगर जैसे मैं तो उसको तरीके से पूछूंगा उसको निकल के मैं आपको बोड के मार्स गिन सकता हूं तो वही चीज है इसमें नहीं है जो यह सब्सक्राइब करने उसके अप्षेंज न जाओ एक पूल फ्लेश को पी किया है आदा कॉपी कि एक नियुक्त आप आपको नियुक्त आज पूरा का पूरा कॉपी नहीं कहा कै इसा तो लिखा हुआ ही नहीं है। फ्लेक्सिब्सिपिलिटी कहीं पर भी नहीं है। अब लिमिटेड यूज का मतलब क्या हुआै। यह मेसपड़ सबसे एक सेकंड ना एक ही सेकंड थारी कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि यह में एक चीज़ है कि लिमिटेड यूज में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि अगर लोग है मेरे पास पांस करोड का जो जिसके मेल आइडिया अब कई लोगों ने क्या है फेस्ट्बूक और इंस्ट्रग्रम की वैसे या गेमिंग के वैसे खोल दिया है उसको पढ़ना लिखना कुछ नहीं आता है और उसका पासवर्ड लिखना है उसके अलगा कुछ नहीं आ थर्ड पॉइंट में नौ सब्सक्राइब फोर्थ बायस तो सब्सक्राइब होता है अब मेरे पास मेल आया है उपर पूमा का नाम लिखा हुआ है पूमा में मैंने कोई शॉपिंग ही नहीं के चलो डिलेट बात खतम एक वहां पर को से नहीं फुरिशन सब्सक्राइब कुछ मिलने वाला नहीं कुछ नहीं मिले मैं बायस होगी कि मैं तो मैं क्यों उसका अंसर क्यों सब्सक्राइब करेक्ट क्लियर तो यह ऐसे बायस है ए ऊके एंड लास्ट एक्यूरसी आप सामने वाला जो बंदा है ठीक है वो कितना सही आंसर दे रहा है किसको पता है जैसे राज जैसा बंदा हो तो वो तो मस्ती करेगा है ना तेरे पास कोई क्वेश्चनेर लेके आए तो गलत ही आंसर देगा ना तो आप तो मस्ती करोगे कितने लोग के पास यह टेलीफॉन वालों का ब्रॉट्बेंड या कई पर फोन आया और कितने खपाई है ऐसे कितने लोग है अब तो चर्म है ने कितने मिनिट है रहे हैं पांच शे मिलने राज एक तो अपको मिलने वाली ही नहीं ओके चलो यह पूरा टॉपिक में किसी को सब्सक्राइब तो बोल सकता है कि एक में चालू रखते है इस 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 इन इस इन इस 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 कि एप यह सब्सक्राइब तो यह सब्सक्राइब और यह जैसे लोगों ने डी मेरिट में पढ़ा कि जो मेलिंग है वह उसमें सर्लें से क्यूरिशी होती है तो फिर हम कैसे बोल सकते कि वह औरीजिनल है मैंने तुझे मेल बेजा अंसर तू देने वाली है कहीं से किसी से आने वाया वाया आने वाला है इसा नहीं कि सही गलत की बात नहीं है इधर ऑरीटनल या डूप्लिकेट की बात है ओकी सर्वाटिट सही गलत तो वह सेकेंड़ी चीज है और डेटा का बोला जाएगा जब आप खुद आंसर देते हो यह स्राज सार कभी कभी है ना यूट्यूब में अचानक से एड की तरह एक सर्वे जैसे आ जाता है एक दम रैंडम वह सोचल मीडिया अभी लोग कैसा हो गया इवाल होना शुरू हो गया है यूमन काइंड है तो वह इवाल हो रहा है एक जगह से सकते हैं तो लिखने के बलावा बूला जाता है वहां पे सर्वे नहीं होता इंफोमेशन तो कलेक्ट हो सकती है सब्सक्राइब तो क्या होगा कुछ नहीं क्या फरक पड़ेगा तुझे सामने वाला पकड़ने वाला देख मैंने तुझे मतलब पता नहीं चड़ा गुगल ओपिनेंट रिवार्ट में तू सही आंसर उसमें तुझे सही आंसर देना पड़ेगा उसमें नहीं है नहीं के पास हमसे ज्यादा इंफोर्मेशन होती है तेरे मम्मी पापा से ज्यादा तेरी इंफोर्मेशन गूगल के पास है इतना समझ अब तू आप गलत आंसर देगा तो वह पॉसिबल ही नहीं तो वह तो तो तेरको जरुए यह सही बोलना पड़े इस अधर किसी को राज तू लेट जोई वहा था मैं वापस बूलना चाहता हूं सबको भी एक्जाम शुरू होने वाली है इससे प्रिपरेशन शुरू कर देना एक वीक में एक एक्जाम होगी और एक वीक में एक सब्जेक कंप्रेट करना रेक्युलर क्लासेश होना उनका करना वो सब चीज रेक्युलर होगा इसे मेक शुर के आप लोग सही तरीके से सब कुछ कंप्लीट करके रखो ओके और लेर्न करना शुरू कर देना क्लियर किसी को कंफ्यूशन नो चलो आगे इन नुमेरेटर मैफ़ड कि इसका मतलब खुद हम जाते हैं हम इन नुमेरेटर है हम खुद जाते हैं और एक क्वेश्चनर हमारे पास रेडी होता है और उसकी इंपोमेशन लेके आते हैं इसमें इनवेस्टीकेशन और इन्फोमेशन लिखनी आप नियुक्शन निकालि इक एक हुत के में बहुत चारे आंसर होंगे ठीक है वह काइंड आफ डारेक्टी बोल सकते है इस पार्ट आफ एट दोनों में स्वाइट डिफ्रेंस है बट इन निमर मैथड में हम लेके जाते हैं और हमारे पास रेडी होता है क्लियर एनी कंफूजन इन देस एनीवन पहले टॉपिक को समझने के लिए फिर आगे बढ़ते यह कब सुटेबल कैसे सुटेबल है कि किसी को कंफूजर को नो सब्सक्राइब को चलो आगे नाव स्यूटेबिलिटी कि इसमें बोला हुए कि इन्वेस्टि फिल्ड आफ इन्वेस्टिकेशन इस लाज कि इसमें ऐसा बोला हुए कि इन फिल्ड आफ इन्वेस्टिकेशन इस लाज अगर इन्वेस्ट बहुत बड़ी है तब यह हमें रहेगा एस पर मैंने बोल रहा बट वो लोग ऐसा बोल रहे कि अगर हम लोग खुद जाके information निकाले और हमारा importance क्या है सही answers लाना हमारा importance वो नहीं है कि कितने लोग है कहां से है वो नहीं हमारे पास answer सही होना चाहिए उसका importance का अगर pointer वी से देखो तो यह बड़ी फिल्ड हो तो information सही मिल सकती है क्लियर यस और नो किसी को डाउट किसी को डाउट कि सब्सक्राइब कर सकते हो इन नुमरेटर मैं सर पता चला अनुखी यह सर क्या है सर मतलब वही के डिरेक्टली हम लोग किसी रिस्पॉंडेंट के पास जा है और फिर हमारे पास एक क्वेस्टेनर जो रेडी होगा और हम लोगों को उससे उसकी information मतलब पता करवानी है मतलब निकालनी है अब यह इससे इंपोर्टन्स क्या है हमारी information important है कि नंबर आफ पीपल इंपोर्टन्ट है information ओके अगर सही information चाहिए तो बड़ी फिल्ड हो तो वहां पर आपको सही information मिल सकती है कि अगर बड़ी फिल्ड में कम लोग में कम information मिलेगी बड़े जितनी फिल्ड होगी वहां पर ज्यादा information आपको मिल सकती है क्लियर कि यह सर ओके गॉट इट चोड़ो आगे सेकेंड इन्वेस्टिगेशन नीज स्पेशियलाइज एंड स्किल्ड इन्वेस्टिगेटर अगर आप लोग नए है ठीक है अब कहीं पर भी जॉइन होते हो से जॉब में और आपको बोले कि जाव इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आपको खुद जाना है तो आपको नॉलेज कम होगा आपको पता नहीं आपके पास स्कूशन है रेडी है कैसे बात करनी है कैसे उनको ग्रीट करना है अगर वह एक आंसार नहीं दे रहे तो दूसरे का कैसे निकल वाना है वह सब आपको नहीं आएगा इसके लिए स्पेशियलाइज इन्वेस्टिगेटर चाहिए आप किसी के साथ जा सकते हो देख सकते हो कि वह इन्फोमेशन कैस पूछने जा रहे हरे हरे का मूड और हरे का टेमप्रामेंट अलग-अलग होगा तो उस जो स्पेश्यलाइज की लोगा ना उसको दो क्वेस्टिगे कि इसका मूड क्या है इसका दिमाग कैसा है उसको पता चल जाएगा तो वह उस हिसाब से आंसर पूछेगा जैसे एक सिं अब क्या हो गया है मेरे पाथ 10-11 साल का तो मुझे लग रहा है कि नहीं हाँ चलो ठीक है यह मस्ती कर रहे है या कुछ कर रहे है ठीक है एक लिमिट के अब नहीं जा रहा है तो ठीक है वरना वह जा रहा तो मैं मारोंगा तो सेम विट स्किल्ड इन्वेस्टिकेटर अगर को इक पॉइंट के बाद वो स्वेशलाइज हो जाएगा तो बैटर है किसी के जो श्री उसके साथ बेज़ो और कई बार क्या होगा आप लोगने बीदेखा होगा या आपको पता भी होगा कि जो सीनियर होता है वो कई बार अपने जुनियर को बोलता है चल तू लीड कर तूप पूछ पूछ मैं पीछे बैठा हूं अगर पड़ी तो मैं मैं भी जॉइन हो जाओंगा तूप पूछन पूछना तो वह स्किल और जरूरी है जितनी स्किल्स अच्छी होगी स्पेशलाइ तो भी वह निकलवा देगा लेकिन कब वह एक्स्पिरेंस होगा तब अके एनी कन्फूशन इन देश एनी कन्फूशन अनिवान नौसार अगे करते हैं मेरिट्स नाओ विया कमिंग तो अ मैरिट्स वाइड कवरेज यह तो आगे आगया इज़र वैन इस लाज बड़ी फिल्ड में आप जा रहे हो इंफॉमेशन लेने तो अब्यूस एक कवरेज वाइडी होगा बहुत बड़ी फिल्ड में आप इंफॉमेशन निकलने जा रहे हो तो इंफॉमेशन भी अच्छी मिलेगी काफी सारा एरिया आपका कवर हो गया और सही इंफॉमेशन मिलेगी सेकेंड एक्यूरसी जैसे मैंने बोला एक्यूरसी होगा आप खुद जाते हो और आंसर निकल रहे हैं आंसर सही मिलने के चांसेश बहुत है क्लियर एनी कंफूजन इन दिस्टू पॉइंट में यह आध्य पॉइंट आई जाते हैं किसी को कुछ कंफूजन हो तो वो लो जाता हूं उनसे बात करता हूं उनसे इंफोमेशन निकलवाता हूं तो पॉर्सनल कंटेक्ट एजी लिवोग ठीक है कई बार क्या होगा अगर आप इंफोमेशन निकलवाने जाते हो जाते हूं क्या नाम है कि हाँ आप इनके पैचान वाले तो पॉसल कंटेक्ट हो सकता है अगर फोन पे बात करोगे तो यह कंटेक्ट नहीं होगा या मेल किया तो यह पॉसिबल नहीं होगा आप खुद जाते हो तब यह बहुत इजी हो जाएगा आपको समझे और सामने वाले का जैसे पूछा और उसको बंदे को समझ में नहीं आए या वह आंसर देना नहीं चाहता तो आप इग्णॉर करके दूसरा पूछ के बाद में जब वह उसको कॉंफिटेंस आए हमारे पे सब्सक्राइब क्लियर एनी कंफूजन इन दिस थ्री पॉइंट किसी को कंफूजन चलो नंबर फो इन पार्शालिटी इस पार्शालिटी मतलब बायस नहीं होगी आपको इनफोर्मिशन जो बंदा जा रहा है उसको बायस कभी भी नहीं होगा एक चीज़ सिंपल लॉजिक है मैं एक्पिरेंस टीचर हूँ इसलिए मैंने जो को एक्जंपल दिया कि मुझे एक्स्पिरेंस आ गया तो अब मैं गुस्सा नहीं करता सेम वे स्कील्स और एक्स्पिरेंस अगर आपके पास होगा तो आप में बायस होगी ही नहीं आपको सिफ को कि कम्प्लीटनेट एक सिंपल लॉजिक है कि अगर मैं एक्स्पिरेंस हूँ मेरे में स्कील्स है तो मैं उससे अच्छी तरीके से निकलवा सकता हूं उसको जो चीज नहीं पता कई कि बाए क्या होगा कि मुझे क्वेशन पूछा किसे अन्सर नहीं देना दर। वो सामने वाला ट्वीस करके पूछता है तो मुझे क्वेशन करके मैं हो गया है औरम आधर उसको अन्सर तो जो कोशिशन मैंने नब तो उसका जैसे मैंने बोला कि इस पे जो लिखा हुआ है कि मैरिट जैसे फॉर एक्जम्पल मैंने जए को पूछा कि उसके नाइन्थ में कितने माक्स ते अभी वह आंसर देना नहीं चाहता तो मैं क्या करूंगा कि मैंने उसको पूछूंगा और उसको पूछ लूँगा कि ठीक है चल तो मैं मेरी स्कील्स के साफ से मेरी जो क्या बोल सकते के इसको यूज करके मैं जो इनफोमेशन यह लोग नहीं देना चाहते वह मैं निकल वागए अनी कंफूजन इन देस प्रिशन आवास का टूरिया थोड़ा नेटवर्क में आजाओ इस इंपार्शिलिटी वाला पॉइंट अभी फ्रेस एक्स्पीरीन कर से इंपार्श्यलिटी का मतलब क्या हो अधे को बायस का मतलब क्या होता है कि आप पर बायस हो अब मैं हूं मेरे में एक्सपीरियंस है तो मैं पार्शर हो सकता हूं कई पर इस पर सर के रिपीट सौरी सरे नेटवर्क्ट चला गया था है अब देखो मैरे पास experience है मैं स्किल्स है मेरे में अब ही मुझे मेरा काम का इनफॉरमेशन निकल आब मैं वहां पर पार्शर हो सकता हूं जान चला गया है ओके अब सब्लोग रीजोइन करो उसके बाद में